ब्राइड्स अपने शादी की तैयारी तो कई सालों से कर रही होती है और डिसाइड कर चुकी होती है कि उनको मेकअप कैसा चाहिए होता है, ब्राइडल jewellery कैसे चाहिए, ब्राइडल ड्रेस कैसा चाहिए। बट ग्रूम्स का ये मामला थोड़ा अनअटेंडेड रह जाता है और लास्ट के कुछ हफ्ते, दिनों या महीने के लिए बच जाता है। ग्रूम्स में कुछ ऐसे होते हैं जिनको फैशन सेंस होता है, कुछ ऐसे होते हैं जिनको फैशन सेंस नहीं होता है, कुछ ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि उनको फैशन सेंस है बट होता नहीं है। इस वीडियो में हम बात करेंगे उन पांच बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स के बारे में जो अगर ग्रूम अपने शादी के वक्त ध्यान दें तो you can bring out the best in you. Hi, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्र, आपका jewellery expert from Dazzles fashion and costume jewellery. तो दूल्हे मियाँ, पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो है कि do not take your jewellery lightly. Jewellery में दो चीज़ें हैं आपके पास, एक साफे पे लगने वाली kalgi, Kalangi भी कह सकते हैं, और एक दूल्हे की माला। ट्रस्ट मी, जब भी आप साफा लेने जाते हैं तो 99% केसेस में उसमें साथ में kalgi लगी हुई रहती है और वो जो सबसे ख़राब क्वालिटी के नग हो सकते हैं ना, उनसे बनी होती है। एकदम चीप लगता है और आपके एकदम हेड पे लगता है, बहुत बुरा लगता है। सेकेंडली, वैसे ही सूट्स में, शेरवानीज़ में साथ में कई जगह 50% केसेस में अटैच्ड माला भी आती है, जो वर्स्ट केस के पर्ल्स होते हैं ना और नग होते हैं उससे बनती है। आपका भी इंपॉर्टेंट दिन है, थोड़ा सा खास बनना तो बनता है। दो हफ्ते पहले या एक महीने पहले अपने जानकार ज्वेलर, आर्टिफिशियल ज्वेलर या रियल ज्वेलर, ज्वेलर वो आपकी चॉइस है, बट अच्छी क्वालिटी का ज्वेलर होना चाहिए। उसके पास जाइए, देखिए कि आपकी दुल्हन ने किस तरह का ब्राइडल सेट खरीदा है, उसी से मैचिंग टाइप का, या तो आप पर्ल ले सकते हैं अगर आपको न्यूट्रल टोन में जाना है, न्यूट्रल कलर्स या न्यूट्रल स्टोन में जाना है, या फिर आप कुंदन की माला ले सकते हैं, कुंदन की kalgi ले सकते हैं। Do not take this lightly, I repeat, do not take this lightly. ये आपके हेड के ऊपर और फ्रंट चेस्ट पे दिखने वाले हैं, प्राइम एरिया है, चीप लगना आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो इस बात पे ध्यान दीजिए। सेकेंड बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि decide your outfit as per your skin undertone. अब आप बोलोगे यार ये undertone फंडरटोन समझ नहीं आता यार, ये अपने को इतना पता होता है कि अपन या तो काले दिख रहे होते हैं या डस्की कह लो, या तो अपन गोरे दिख रहे होते हैं, या तो अपन वीटिश होते हैं। तो इतना दिमाग नहीं होता अपने को कि हमारा undertone क्या है। ठीक है, आप में से जो लोग इस चीज़ को समझना चाहते हैं, इस पर मैं वीडियो कर चुका हूँ, यहाँ ऊपर लिंक दे रहा हूँ, आप देख लीजिएगा, आपको इससे पता चल जाएगा कि आपका undertone क्या है और उसके हिसाब से आपके ऊपर कौन से कलर ज़्यादा खिल के आते हैं। इतना खास दिन है, पता होना चाहिए। और नहीं तो आप में से जो ब्राइड्स देख रही हैं जिनकी शादी होने वाली है, वो हेल्प कर सकते हैं अपने ग्रूम की ये समझने में, और उसके हिसाब से अगर उनका कूल है या वार्म है या न्यूट्रल undertone है, तो उसके हिसाब से जो बेस्ट कलर उनके ऊपर सूट करते हैं उन्हीं में से कुछ तीन चार कलर सिलेक्ट करिए अपने शादी के अलग अलग ओकेजन्स के लिए। थर्ड इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट की बात करूं, या फिर कह लीजिए कि सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इस पूरे वीडियो का, कि decide a matching element with your bride's outfit.
अगर आप उन कपल्स में से हैं जहां पर आपने डिसाइड किया हुआ है कि आप दोनों के दोनों सिमिलर कलर्स में जाने वाले हैं, तो नथिंग लाइक that कि उन्होंने रॉयल ब्लू पहना तो आप भी रॉयल ब्लू पहन रहे हो, उन्होंने फ्लोरल मोटिव्स पहने आप भी फ्लोरल मोटिव्स पहन रहे हो, उन्होंने मिंट ग्रीन पहना आप भी मिंट ग्रीन पहन रहे हो, तो nothing like that, go for it. But अगर आप उनमें से हैं जिनको लगता है कि नहीं यार अपनी तो थोड़ी अलग पर्सनैलिटी शाइन करनी चाहिए, थोड़ा अलग दिखना है अपने को, या फिर आप उतने कॉन्फिडेंट नहीं हो फ्लोरल मोटिव्स या उतने वाइब्रेंट कलर्स के साथ, तो आपको कुछ ना कुछ मैचिंग एलिमेंट तो रखना ही है, because ये सिंगल पर्सन का ओकेजन तो है नहीं, दोनों साथ में अच्छे लगेंगे तब जा कर के बात बनेगी, राइट। तो मैचिंग एलिमेंट आप दो चीज़ों से देख सकते हो, एक दूल्हे की माला, दूसरा आपका दुपट्टे का कलर। अब यहाँ पर आपने अपने ड्रेस का कलर जो मैंने पिछला पॉइंट बताया था अपने undertone के हिसाब से सिलेक्ट कर लिया। जो बेस्ट आइडिया हो सकता है वो ये कि आप अपना दुपट्टा या फिर आपकी माला अपने ड्रेस के कॉन्ट्रास्ट कलर में सिलेक्ट करो और वो आपके ब्राइड के आउटफिट से मैच हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि आपने ऑफ वाइट कलर की shervani सिलेक्ट करी, आपकी ब्राइड ने मरून कलर का lehenga सिलेक्ट किया, तो आप जो भी आप डिसाइड करें, चाहे आप दुपट्टा डिसाइड करें कैरी करने के लिए, चाहे आप दूल्हे की माला डिसाइड करें, रूबी की माला लीजिए, सेमी प्रेशियस या प्रेशियस स्टोन्स की, तो आपके ड्रेस के साथ वो कॉन्ट्रास्ट भी क्रिएट करेगा, बहुत अच्छी पर्सनैलिटी शाइन करेगी और आपके ब्राइड के आउटफिट के साथ एक मैचिंग एलिमेंट भी हो जाएगा, तो लगेगा कि देयर इज अ टुगेदरनेस। तो इस बात पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। चौथा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है choose the fit of your dress according to your physical structure. देखिए ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हमने शादी से पहले ना कोई इतना इंपॉर्टेंट ओकेजन अटेंड किया होता है जहाँ पर सारी आईज हम पर ही हो, और ना ही हमने इतना ध्यान दिया होता है कि यार चलो यार अपन छोटे हाइट के हैं तो अपन को ये पहनना चाहिए, नहीं पहनना चाहिए। अपने को बस एक पता होता है कि हाँ ये चीज़ अपने को पहनते रहो, इसी में अपन कंफर्टेबल है। But you need to explore it and you need to pin point कि क्या क्या आप पहन सकते हो, क्या क्या नहीं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आप शॉर्ट हाइट के हैं तो आपको क्या करना चाहिए। शॉर्ट हाइट के हैं तो आप कुर्ता बहुत लंबा नहीं पहन सकते, नी लेंथ के नीचे तो जाना ही नहीं चाहिए। इनफैक्ट नी और आपके काफ थाइस के बीच में एंड हो जाना चाहिए। आपकी फिटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। अगर आप slim भी हैं, दुबले पतले हैं, और अगर आप सूट पहन रहे हैं, कोट पहन रहे हैं, तो वो देखिए उसमें पैडेड स्ट्रक्चर आपके ऊपर अच्छा लगेगा कि नहीं लगेगा। आप लूज फिट बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर आपको लगता है कि आप पतले दुबले हैं तो लेयरिंग कीजिए, you know short jacket, vest, इन सब के साथ लेयरिंग करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप जो है चूड़ीदार नहीं पहन सकते, कलर कॉम्बिनेशन कौन से पहन सकते हैं, कौन से नहीं पहन सकते, ऐसे बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जो जिस पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। कॉलर्स, अगर आप शॉर्ट स्ट्रक्चर के हैं तो कॉलर्स बहुत हैवी नहीं रख सकते, नेहरू कॉलर रखिए, सिंपल कॉलर रखिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी स्पेसिफिक टाइप के फिजिकल स्ट्रक्चर ऑफ ग्रूम्स पे fashion tips पे, पे वीडियो करूं तो नीचे मुझे कमेंट पे बताइए, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इस पे रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। तो तैयारी दो तीन महीने पहले से शुरू कर दीजिए। फिफ्थ है ग्रूमिंग टिप। मैक्सिमम दूल्हे क्या करते हैं कि जिस दिन शादी होती है उसी दिन जा कर के अपना facial, bleaching, hair cut, beard setting वगैरह वगैरह सब करवा लेते हैं, मैनिक्योर, पेडिक्योर एक्सेट्रा।
गलत है। होना क्या चाहिए कि आपको अपना नेचुरल लुक लेकर के आना है। ये नहीं कि आपको याद है आप जिस दिन जस्ट बाल कटा के आते हो उस दिन आप बेस्ट नहीं लगते, उसके चार पाँच दिन बाद बेस्ट लगना शुरू होते हो। तो क्या क्या टिप्स यहाँ पर हैं। पहला ये कि अगर आपको अपने हेयर सेट कराने हैं तो एटलीस्ट अ वीक बिफोर, आपको अपनी बियर्ड की लेंथ सेट करानी है, स्टाइल सेट करानी है एटलीस्ट अ वीक बिफोर। आप सेम डे क्या क्या करा सकते हो, मैनिक्योर करा सकते हो, पेडिक्योर करा सकते हो, बियर्ड सेटिंग करा सकते हो, लेंथ एडजस्टमेंट नहीं करना है, और फेशियल करा सकते हो। आपको अगर टेंडेंसी है कि आप हॉलीडे में, ये भी शादी त्यौहार भी एक ओकेजन होता है, खा करके आपका वेट बढ़ जाता है, तो at least exercise twenty minutes daily for at least a month period और एटलीस्ट फिफ्टीन डेज पीरियड, जितने भी दिनों के लिए आपकी शादी है। शादी के आसपास बहुत सारी पार्टीज़ हो जाती है, दोस्तों की party, cocktail party, bachelorette party और पता नहीं क्या क्या, जिसमें आपकी नींद बहुत कॉम्प्रोमाइज़ होती है। कई जगह आपको टिप्स मिलेगी कि क्यूकुम्बर रख लो और ये कर लो वो कर लो, बट ध्यान रखो दोस्त, नींद, अधूरी नींद का इलाज पूरी नींद करके ही होता है। तो आप कितना भी क्यूकुम्बर रख लो, अगर आपकी आई स्वोलन है तो वो ठीक नहीं होगी। तो नींद का प्रॉपर ध्यान ज़रूर रखें। तो ये थे वो पांच इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो ग्रूम्स को ध्यान रखने ही रखने चाहिए। मेरे व्यूअरशिप्स में बहुत ज़्यादा व्यूअर्स लड़के नहीं हैं, मोस्टली टू बी ब्राइड्स लड़कियां ही हैं। तो अगर आपके ये इंपॉर्टेंट लगा तो आप अपने होने वाले जीवन साथी को ये बातें बता सकते हो और उनकी इंपॉर्टेंस समझा सकते हो, राइट। आपको लगता है कि इनमें से किसी भी एस्पेक्ट पे मुझे डिटेल में वीडियो करना चाहिए तो पिन पॉइंट करके ऑब्जेक्टिवली मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। Any doubts, any suggestion, first subscribe to this channel. Subscription के बाद आप मुझे नीचे कमेंट में सजेशन दीजिए क्या वीडियो आपको देखना है, मैं उस पर वर्क करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। मेरा ईमेल आईडी भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Any doubts email me there, I will try to revert and I think 99.9% of the time मैं रिवर्ट करता ही करता हूँ आपके डाउट्स को क्लियर करने के लिए। ओके, सो मिलते हैं अगले हफ्ते with a brand new topic may be suggested by my subscribers only. Okay, I am Soumitra, your jewellery expert from Dazzles Fashion and Costume Jewellery.